एकत्र करने की आवश्यक्ता है पंडुबी अब हमें इसे भुलने की जरूरत है पंडुबी चलिए वाटर पार्क बनाने के लिए सली का निरिक्षन करते हैं बंदरगाह पर जाने का समय आ गया है चलिए रास्ते में आने वाली बाद हाओं हमारे रास्ते में ध्यान ने एक दूसरा जहाज ठीक आगे है रास्ता साफ करने के देखिए हमारे ठीक सामने एक और जहाज है रास्ता साफ करने के लिए हुर्य हम बंदरगाह आ गए है चलिए एक पाइलिंग शिप और नीला बजरा तयार करें तयार अब हमें इसे भरने की जरूरत है पाइलिंग शिप वो गया चलिए खमने गाड़ते हैं चलिए मरम्मत करें पाइलिंग शिप हमें पेंच सीधा करने की जरूरत है तयार हमें एकत्र करने की आवश्यक्ता है पीला बजरा अब हमें इसे भरने की जरूरत है पीला बजरा हमने कर दिखाया और अब चलिए सामग्रियों को इसमें लोट करें पीला बजरा हो गया चलिए लोहे की छड़ से सनरक्षना को मजबूत बनाते है से पहले चलिए एक मास्ट क्रेन और लाल बजरा तयार करें हो गया भरावर मास्ट क्रेन हमने कर दिखाया चलिए उपर की तरफ पानी की अफूर्थी के लिए पंप लगाते है हुआ हुआ हपुआ है एान्य की जफ दिख पंप लुआ हुआ है झाल को दिखको Garcia और अब हम बंदरगाह की ओर बढ़ेंगे हमारे रहबाया स्टेरिंग चट्टा ने दिखाई दाया स्टेरिंग ध्यान में एक दूसरा जहाज ठीक आगे है भोपू बजाने के लिए लिए बहुत अच्छा हमने सभी बाधाओं को पार कर लिया है चलिए एक स्टेकर जहाज और बार्च तयार करें अब हमें इसे धरने की जरूरत है स्टेकर जहाज बस इतना ही चलिए स्लाइड के लिए एक प्लाच पॉप सेटप करते हैं बंदरगाह पर जाने का समय आ गया है चलिए रास्ते में आने वाली बाधाओं को दूर करें हमारे ठीक आगे चट्ट दायां स्ट्यरियो देखिए हमारे ठीक सामने एक और जहाज है रास्ता साफ करने के लिए भूप हुरे हम बंदरगाह आ गये हैं एकत्र करने की आवश्यक्ता है नीला नाव पहले हमें इसे भरना होगा नीला नाव और अब चलिए सामगरियों को इसमें लोड करें नीला नाव चलिए कावरिक और बेसिक साइट बनाते हैं इकत्ठा करते हैं लाल बजरा अब हमें इसे धरने की जरूरत हैं लाल बजरा आप वोकर अच्छा कर रहे हैं चलिए स्लाइट के लिए सहाना लगाते हैं चलिए मरम्मत करें लाल चलिए चेन और लंगर पर जमी जंग साफ करें चलिए चेन और लंगर पर सुरक्षात्मक पेंट लगाएं बहुत अच्छा हमें एकत्र करने की आवश्यक्ता है कंटेनर जहाज और अब चलिए सामगरियों को इसमें लोट करें कंटेनर जहाज शाबाश चलिए अलग-अलग हिस्तों से स्लाइट जोड़ से है सबसे पहले चलिए एक क्रेन जहाज और बार्ज तयार करें अब हमें इसे धरने की जरूरत है क्रेन जहाज चलिए एक सन्रचना लगाते हैं और स्पाइरल स्लाइट जोड़ते हैं क्रें जहाज जोड़ते हैं और अब चलिए वरामत हमें जहाज पर दरार वेल्ट करने की जरूरत है चलिए वेल्डिंग सीवन को रगड़े और अब चलिए दाग पेंट करें अच्छा काम करते रहे से पहले हम इकठा करते हैं शिप क्यारियर भरावन शिप क्यारियर पंप दबाई हमने कर दिखाया चलिए हमारी बॉटर पास के कुछ प्राक्रितिक दरिश्य जो होते हैं फ्रॉल हम प्लॉट नो प्रहो प्रोगर अबस्लिए प्रिकष्लिए और अब हम बंदरगाह की ओर बढ़ेंगे दियान ले एक दूसरा जहाज ठीक आगे है चटाने दिखाई दे रही है बाया स्टियरिंग आगे एक मूंगे की चटा दाया स्टियरिंग बहुत अच्छा हमने सभी बाधाओं को पार कर लिया है वरमत करें गुट चलिए जहाज पर दरार वेल्ड करें चलिए वेल्डिंग सीवन को ग्राइंड करें और अब चलिए दाग पेंट करें बहुत अच्छा अब हम इसे घर्वे की जरूरत है गोता खोरी नाव पुरे चलिए पंप शुरू करके स्लाइड की चार्च करते हैं बहुत अच्छा प्राइड करें चलिए धूते हैं गोता खोरी नाव तयार पहले हमें इसे भरना होगा मालवाहक नाव बस इतना ही और अब चलिए सामक्रियों को इसमें लोड करें मालवाहक नाव पुर्वे चलिए जीवन रक्षक टावर बना गे हैं बस्ता गोड़्यों कि काथ यह लोड़ंनु करें यहँ गे प्राइड़ से इतना ही तूवे सामक्रियों कुर्वे प्रेटर करने की आवश्यक्ता है बोट कि आए कि आए कि आए कि आए कि आए कि आए कि अए यह नहीं कहले हमें इसे भरना होगा बोट बस इतना ही चलिए पीपे से एक मेड़ बनाते है सब हो गया वाटरपाफ पूरा हो गया है तैरने और स्लाइट करने के लिए यह सुन्दर जगा है कि पाह बढस्यज़ झाए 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 कि आए झाए पूर